नमस्कार दोस्तों, the GS time YouTube channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग फ्रायड के Manovishleshanatamak Siddhant के बारे में डिटेल में अध्ययन करेंगे। इस वीडियो के लास्ट में हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका आप उत्तर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख करके हमें बता सकते हैं। ये प्रश्न इसी वीडियो से रहेगा, तो चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं। फ्रायड का Manovishleshanatamak Siddhant. फ्रायड ने अपने नैदानिक अनुभव के बाद व्यक्तित्व के जिस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है उसे ही व्यक्तित्व का Manovishleshanatamak Siddhant कहा जाता है। यह सिद्धांत मानव प्रकृति या स्वभाव के बारे में कुछ मूल कल्पनाओं पर आधारित है, जिसमें फ्रायड ने कुछ मुख्य बिंदुओं पर फोकस किया है। पहला बिंदु है इदम, दूसरा बिंदु है अहम और तीसरा बिंदु है परम अहम। तो चलिए इनको एक एक करके सीखते हैं। पहला बिंदु है इदम, जिसे अचेतन मन भी कहा जाता है। आइए अब इदम व्यक्तित्व वाले व्यक्ति के बारे में पढ़ते हैं, जिसे अचेतन मन भी कहा जाता है। ये सुखवादी सिद्धांत पर आधारित होता है। पार्श्विक और द्विमुख अवस्थाएं इसी मन की अवस्थाएं होती हैं। यह मन पशु प्रवृत्ति के समान होता है। इसी मन में व्यक्ति की इच्छाएं, बहुत सारी इच्छाएं उत्पन्न होती हैं। प्रत्येक व्यक्ति में यह नब्बे परसेंट होता है। मन नकारात्मक प्रवृत्ति का होता है। नैतिकता एवं तार्किकता का अभाव होता है। इच्छा पूर्ति के लिए व्यक्ति कुछ भी करने के लिए तैयार रहता है। ये जितना भी हम आपको विशेषता बताए हैं, यह इदम व्यक्तित्व वाले व्यक्ति का गुण है। आइए अब दूसरे बिंदु के बारे में बात करते हैं, जिसे अहम कहते हैं। यह मानवतावादी सिद्धांत पर आधारित है। यह इदम और परम अहम में तालमेल बैठाने का कार्य करता है। इस प्रकार के व्यक्ति में अगर कोई इच्छाएं उत्पन्न होती हैं तो वह अल्पकालीन होती हैं, इसलिए इसे अल्पकालीन प्रवृत्ति भी कहा जाता है। इस सिद्धांत का मुख्य बिंदु यह है कि न ही आदर्शवादी बनो और न ही सुखवादी बनो। आइए अब तीसरे बिंदु के बारे में बात करते हैं, जिसे परम अहम कहा जाता है। इसे आदर्शवादी भी कहा जाता है। यह व्यक्ति में दस परसेंट होता है। इसे नैतिकता की अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि इस प्रकार के व्यक्तित्व वाले व्यक्ति में नैतिकता का भंडार होता है। वह नैतिक बातों पर ज़्यादा विश्वास करते हैं। तो दोस्तों ये रहा फ्रायड का Manovishleshanatamak Siddhant. वैसे अगर आप इस सिद्धांत को पढ़ेंगे तो दो तीन घंटे में समाप्त नहीं होगा, लेकिन हमने जो आपको ये बताया है ये फ्रायड के सिद्धांत का निचोड़ था। अगर आप इसे अच्छे से तैयार कर लेंगे तो हमें विश्वास है कि आप फ्रायड के सिद्धांत से आने वाले सवालों को आसानी से उत्तर दे सकते हैं। तो आइए आपसे हमने वीडियो के स्टार्ट में आपसे एक प्रश्न पूछने के लिए कहा था, तो चलिए प्रश्न है, इच्छा पूर्ति के लिए व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, यह किस प्रकार के व्यक्तित्व वाले व्यक्ति का गुण है? पहला है इदम, दूसरा है अहम, तीसरा है परम अहम और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। जो आपको उत्तर सही लगे उसे आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख करके हमें बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक भी कर दें। हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।